हाय एवरीवन, मेरा नाम है Ekta Soni. Welcome each and everyone on this YouTube channel. और आज है गणतंत्र दिवस, तो आपको ढेर सारी शुभकामनाएं गणतंत्र दिवस की। यार छब्बीस जनवरी, पंद्रह अगस्त, इन दिनों में हम बहुत भारत भारत की बातें करते हैं, हमारे देश की बातें करते हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। आज मैं सुबह देख रही थी इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे लोग स्टोरीज़ लगा रहे हैं, लोग बहुत इमोशनल हो रहे हैं अपने देश के प्रति, देशभक्ति डायलॉग्स बोल रहे हैं, गाने लगा रहे हैं। बहुत ज़्यादा अच्छी बात है, बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। मैं बिल्कुल प्राउड करती हूँ, मैं खुद भी एक देश की नागरिक हूँ तो बिल्कुल प्राउड करती हूँ अपने देश पर। लेकिन इन दिनों में हमें वो बातें भी करनी चाहिए जो एक्चुअली में रिक्वायर्ड हैं। उसी के पर्पज़ से मैं ये वीडियो बना रही हूँ। जैसा कि आपको सबको पता है कि हम ये जो पंद्रह अगस्त आता है, छब्बीस जनवरी आती है, हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी पूरा का पूरा एक भाषण देते हैं कि देश कैसे प्रगति कर सकता है, कैसे डेवलप कर सकता है। मुझे बस ना एक छोटी सी बात इतनी सी समझ में आती है, मुझे बाकी ज़्यादा पॉलिटिकल बातें और सब कुछ नहीं समझ में आता, बस इतनी सी बात ज़रूर समझ में आती है कि हमारे देश का फ्यूचर मेरे, तुम्हारे, हम सबके हाथ में है। एक जो जनरेशन है, जो छोटे बच्चे वाली, जो छोटे छोटे बच्चे हैं, वो अभी बहुत छोटे हैं, मतलब ठीक है, वो भी करेंगे, वो भी आएंगे उस लाइन में। एक जनरेशन है जो बहुत बूढ़े हो चुके हैं, हमारे दादा दादी। बीच की जो जनरेशन है ना, जो यूथ जनरेशन है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है और वही है हमारे भारत के अंदर सबसे ज़्यादा जन। अगर आप देखेंगे हमारे भारत की जनता, पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा, आबादी सबसे ज़्यादा है, और हमारी इस आबादी में जो सबसे ज़्यादा लोग हैं वो हमारे भारत का यूथ है। और यूथ के हाथ में फ्यूचर है। और ये आप मानकर चलिए, जैसे कि मैं आपको कोई चीज़ के बारे में बताती हूँ, जैसे मैं आपको गाइड कर रही हूँ, मैं आपको पढ़ाती हूँ, तो मेरे हाथ में आपका फ्यूचर है। मैं अगर आपको सही तरीके से गाइडेंस नहीं दूंगी तो शायद आप गलत रास्ते पे जाएंगे और भटक जाएंगे और आप लाइफ में बहुत ज़्यादा रिग्रेट करेंगे उन चीज़ों को लेकर। हो सकता था कि वो चीज़ें मैंने आपको पहले बता दी होती, अगर आपने मेरी वीडियोस देखी और आपने वो चीज़ें पहले जान ली होती तो शायद आप उन चीज़ों से डील करना सीख गए होते। जैसे कि आज की वीडियो में ना मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू के बारे में बात कर रही हूँ। एज I said कि यूथ है हमारा फ्यूचर, हमारे भारत को आगे ले जाने के लिए हमारे पास खूब टैलेंट है, आबादी इतनी है तो टैलेंट तो बहुत है हमारे पास, हर चीज़ का टैलेंट। आप देखिए ना, मैं इंस्टाग्राम पे या फिर हम सब लोग ही जानते हैं, आ, हम इंस्टाग्राम पे देखते हैं, हम यूट्यूब पे देखते हैं, कितने लोग अलग अलग तरीके की वीडियोस बना रहे हैं, कितनी अलग अलग तरीके से लोगों को एजुकेट करने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि हम सोच भी नहीं सकते हैं। हमारे स्कूल्स में क्या होता है, स्कूल्स में हमें सिर्फ ए बी सी डी सिखाई जाती है एंड उसके बाद में धीरे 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 करते हुए कुछ पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स आते हैं, सब्जेक्ट नॉलेज लेते हैं, और वो नॉलेज भी हम नॉलेज के लिए नहीं लेते हैं, वो प्रेशर के अंदर आकर हम उस चीज़ों को रटते हैं और एग्ज़ाम लिख के आ जाते हैं, क्योंकि हमें वो एक जिम्मेदारी लगती है कि चलो यार हो गया, काम ख़त्म हो और हम रिलैक्स करें। ये हमारा माइंडसेट बन गया, स्पेशली हमारे यूथ का माइंडसेट बन गया कि ये काम ख़त्म करो हो जाए। उस काम से हमने सीखा क्या, क्या सीखना चाहिए था, क्या हमारे देश के लिए, हमारे लिए, हमारी पर्सनल डेवलपमेंट में वो क्या, कहाँ से रोल प्ले कर सकता था, हमें मतलब ही नहीं है उस चीज़ का। ये चीज़ें रह गई हैं।
और जो, क्योंकि मैं ज़्यादातर बच्चों से डील करती हूँ, स्टूडेंट फ्रेटर्निटी फ्रेटर्निटी से डील करती हूँ, एंड जो बच्चे हैं मुझे बहुत मैसेज करते हैं कि हमसे पढ़ा नहीं जा रहा है, हमसे पढ़ाई हो नहीं रही है। मैं बस ये पूछना चाहती हूँ कि जब आपके दिमाग को मज़ा आ रहा होता है किसी काम के अंदर, तब आपसे वो काम होता है? जैसे फ़ोन चलाना, जैसे इस फ़ोन में इस यूट्यूब वीडियो पे आके आपने कमेंट किया मुझसे पढ़ाई नहीं हो रही है। अगर आप इस यूट्यूब वीडियो पे आके कमेंट करने से बेटर आपने ये चूज़ कर लिया होता कि मैं पढ़ने बैठूंगा, मतलब यार हर चीज़ें जब लाइफ होती है ना वो धीरे धीरे चेंज नहीं होती है, लाइफ एक झटके में चेंज होती है। आपके डिसीजंस आप धीरे धीरे नहीं लेते हैं, आप एक झटके में लेते हैं। आप हर चीज़ एक झटके में चेंज कर सकते हैं। अगर मैं चाहूँ अभी कि मैं सो जाऊँ तो मैं अभी वीडियो बंद करूँगी और जाके सो जाऊँगी और कुछ नहीं करूँगी, लेकिन मैं चाहूँगी कि नहीं यार मेरे को वीडियो बनानी है, मेरे को बात करनी है और बहुत इंपॉर्टेंट इशू के बारे में बात करनी, तो मैं तुरंत वीडियो बना के पोस्ट करूँगी। तो वो एक मोमेंट होता है जहाँ पर हम वो चीज़ डिसाइड करते हैं। तो होता क्या है ना कि मुझे बहुत सारे बच्चे बोलते हैं मुझसे पढ़ाई नहीं हो रही है, या बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में, जैसे कि मैं यूथ के बारे में बात करूँ तो यूथ जो है आ, उसमें एग्जाम्स में बैठने वाला बच्चा भी आता है, उसके अंदर वो लोग भी आते हैं जो अपने घर से बाहर रहकर जॉब कर रहे हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं, स्ट्रेस ले रहे हैं, वो सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो ये छोटी छोटी बातें ना, इनके बारे में कोई बात नहीं करता। वो स्ट्रेस, वो घर की जिम्मेदारियाँ, इन सब चीज़ों के बारे में कोई बात तो करता नहीं है। अब जो एग्ज़ाम्स में बैठने वाला बच्चा है या जो जॉब कर रहा है, उनको ना ये प्रॉब्लम बहुत सताती रहती है कि यार मैं ये कर दूंगा तो लोग क्या कहेंगे, मैं ये नहीं करूँगा तो लोग क्या कहेंगे। यार मैं बस इतना जानना चाहती हूँ कि जो हम आज यूथ के बारे में बात कर रहे हैं, क्या हमारे इस पूरे यूथ का जन्म इसीलिए हुआ है कि हम उन लोगों को खुश करते रहें? क्या हमारा जो बच्चे हैं जो एग्ज़ाम दे रहे हैं, एक अटैम्प्ट लग गया, दो अटैम्प्ट लग गए, तीन अटैम्प्ट लग गए होंगे, कितने भी अटैम्प्ट लग गए होंगे, जो बच्चे हैं जो पहली बार अटैम्प्ट देने जा रहे हैं, हमारी क्या अकाउंटेबिलिटी है कि हम किसी को जाके जवाब दें? मुझे मुझे ये समझ नहीं आता। तुम तुम्हारे अटैम्प्ट लगे हैं या तुम्हा तुम्हें जॉब नहीं मिल रही है या तुम जॉब के लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हो, तुम्हारे आसपास के रिश्तेदार, तुम्हारे आसपास की जो पड़ोस की आंटियाँ होती हैं वो जीने नहीं देती हैं। ये चीज़ें मैंने फेस कर रखी हैं। जब आप किसी एक कंपटीशन एग्ज़ाम में अपीयर होते हो तो ये हमारे हमारे भारत का एक ट्रूथ है, हमारे आसपास के लोगों का एक सच्चाई है कि वो हमें जीने नहीं देंगे। और एक मोमेंट ऐसा आएगा जब आपके घर वाले भी आप पे शक करने लगते हैं, जब आपको बहुत ज़्यादा अटैम्प्ट्स लग जाते हैं उस एग्ज़ाम में। मैं एक छोटी सी चीज़ पूछना चाहती हूँ कि हमारी लाइफ की रिस्पॉन्सिबिलिटी हमने किसी और के हाथ में दे क्यों रखी है? मैंने मैं क्यों सोचती हूँ कि मेरी लाइफ की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसी और की है, वही सारे डिसीजंस लेगा मेरी लाइफ में? मेरे पास क्या अच्छा खासा दिमाग नहीं है, मैं डिसीजंस नहीं ले सकती? बिल्कुल ले सकते हैं। क्यों हम अपने आप को कमज़ोर समझ लेते हैं इन मोमेंट्स में आकर? हम बस उन लोगों के बारे में सोच लेते हैं जो लोग मेरे लाइफ में ना फाइनेंशियली इन्वेस्टेड है, ना इमोशनली इन्वेस्टेड है, ना मेरी लाइफ में कुछ बुरा होगा, मैं एग्ज़ाम क्रैक नहीं कर पाई या एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स नहीं आए तो वो आकर मुझे बैठकर मेरा मूड ठीक नहीं करने वाले हैं और ना ही वो मुझे बोलेंगे, वो उल्टा ताने ही मारेंगे तुम्हें, ठीक है, कि हमने तो बोला ही था कि नहीं हो सकता, नहीं हो सकता। तो वो, वो लोग टेम्परेरी लोग हैं तुम्हारी लाइफ में। जो तुम्हारी लाइफ में परमानेंट है ना, वो है तुम्हारे माता पिता, तुम्हारा परिवार, असली परिवार। मैं ख़ानदान की बात नहीं कर रही हूँ, ख़ानदान बड़ा होता है जिसमें रिश्तेदार आते हैं, उनको कोई मतलब नहीं है तुमसे, वो सिर्फ तुम्हारे पीठ पीछे बातें बनाते हैं, तुम्हारी बातें बनाते हैं। जो तुम्हारी असलियत में सक्सेस चाहते हैं वो तुम्हारे परिवार यानी कि तुम्हारा तुम्हारे पेरेंट्स वही है जो तुम्हारी असलियत सक्सेस चाहते हैं। तो प्लीज़ उनके लिए काम करना शुरू करो, उनके लिए काम करो, अपने लिए काम करो, अपने पेरेंट्स को वो लाइफ दो जो वो डिज़र्व करते हैं। वो किसी और को देखकर ये सोचते हैं कि यार काश मैं मैं भी ये कर रहा होता, काश मैं भी यहाँ घूमने जा रहा होता। क्यों नहीं जा पाते? क्योंकि यार हम तुम सब मिडिल क्लास फैमिली से आते हैं, हम सपने देखते हैं इन सब चीज़ों के। ये जो लोग होते हैं जिनके लिए you know airplane में बैठना बहुत आम बात होती है, ये लोग होते हैं जिनके लिए uh, बाहर कोई वेकेशन करना एक बहुत आम बात होती है, हमारे लिए नहीं होती है। हमारे लिए एक बहुत बड़ी बात है एयरप्लेन में पहली बार बैठना। हम बहुत एक्साइट हो जाते हैं कि यार मतलब सोचा भी नहीं था कभी, तो वो ड्रीम होता है। बहुत सारे लोगों का ड्रीम है अभी भी एक हवाई जहाज़ में बैठना। तो आप देखो ना, आप अपने माँ बाप को ऑब्जर्व करो, क्लोजली ऑब्जर्व करो, आपको खुद पता चल जाएगा कि वो कितना मेहनत कर रहे हैं और उनको उस मेहनत का हमें रिजल्ट देना है। और आज वो हम इस समय को यूटिलाइज़ करके देंगे, क्योंकि मेरे पास या आपके पास जो हम मिडिल क्लास या पुअर फैमिली से बिलोंग करते हैं, हमारे पास में पैसे वेस्ट करने के लिए नहीं है। हमारे पास सिर्फ एक चीज़ है, वो है हमारा समय। अगर मैं आज इस समय को भी वेस्ट कर देती हूँ तो फिर मेरे पास कुछ बचेगा नहीं, और आज से आने वाले कुछ सालों बाद जब मैं बेरोज़गार बैठी होंगी तो वो रिश्तेदार हंसेंगे, बातें बनाएंगे और कोई भी एक पैसा देने नहीं आएगा। ये आप बात लिखवा कर ले लीजिए, ये सच्ची बात है लेकिन कड़वी बात है थोड़ी सी। सो, बस यार इस वीडियो का मोटिव यही है और आपको बस इतना सा मोटिवेट करना चाहती हूँ कि बस यार इतनी सी मोटिवेशन काफ़ी है कि मैं अपने माँ बाप को वो लाइफ एक्सपीरियंस करवा पाऊँ जो वो लाइफ एक्सपीरियंस करना चाहते थे और वो डिज़र्व करते हैं। बस मैं उसके लिए काम करूँगी आज दिन रात, और मैं इस पूरे समय को, जितना भी समय मेरे पास रहा है उसको पूरा यूटिलाइज़ करके मैं अपना हंड्रेड परसेंट लगा दूँगी। फिर मैं उस भगवान के भरोसे, उस डिवाइन के भरोसे छोड़ देती हूँ, यूनिवर्स के भरोसे छोड़ देती हूँ और सरेंडर कर देती हूँ खुद को कि मैंने जो करना था वो कर लिया, अब आपके हाथ में है जो करना है, आपको वो बेस्ट रिजल्ट ही देगा यार। तो प्लीज़ एक बार ट्राई करके देखो और अपने माँ बाप को यार वो लाइफ एक्सपीरियंस करवाओ। उसके लिए आज से काम करना शुरू कर दो। कमेंट्स के अंदर जय हिंद लिख देना। And thank you so much for watching this video. I hope कि कुछ इम्पैक्ट पड़ा होगा आपकी लाइफ में इससे। Thanks a lot. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। प्लीज़ कमेंट्स में जय हिंद ज़रूर लिखिएगा, इससे मुझे पता चलेगा कि आपने मेरी बातों को अग्री किया है। एंड यस, चलिए मिलकर एक नया भारत बनाते हैं, फैमिली को, हमारे पेरेंट्स को प्राउड फील करवाते हैं।